pm Kisan Yojana में बहुत ऐसे किसान हैं जिनको pm Kisan Yojana का तेरह नंबर वाला किस्त नहीं मिला है और बहुत ऐसे किसान हैं एक नंबर से लेकर अभी तक उसको तेरह नंबर तक का किस्त एक भी नहीं मिला है और उनका बेनिफिशियरी स्टेटस में कुछ इस प्रकार का ऑप्शन भी आ गया है और pm Kisan Yojana का पैसा उसको अभी तक नहीं दिया जा रहा है। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे पेमेंट प्रोसेस और यहाँ पर F T will be generated और यहाँ पर R F T sign by state और यहाँ पर payment stop by state on request of district, इस तरह का ऑप्शन आया हुआ है। ऐसे किसानों को pm Kisan Yojana का पैसा कब तक रिलीज होने वाला है और इसका प्रॉब्लम कब सॉल्व होगा और इसका बेनिफिशियरी में जो ये ऑप्शन दिया गया है इसका मतलब क्या होता है, इसके बारे में भी आपको हम इस वीडियो में बताएंगे। इनमें से सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही है payment stop by state on request of district. अगर आपका इस तरह का ऑप्शन आया हुआ है तो आपको टेंशन नहीं लेना है। आपको हम बताएंगे कि इसका pm Kisan Yojana का पैसा कब तक रिलीज होने वाला है। हम वीडियो को शुरू करते हैं। अगर वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो वीडियो को शुरू करते हैं और आपको हम दिखाते हैं। जैसे कि यहाँ पर payment stop by state on request of district का जो प्रॉब्लम आया हुआ है, इस तरह का ऑप्शन जिनका भी बेनिफिशियरी स्टेटस में आया हुआ है उसको क्या काम करना होगा, उसका बेनिफिशियरी स्टेटस में चेक करके देखना होगा कि pfms स्टेटस में क्या बता रहा है। अगर आपका U I D never enable for D B T का प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको एन पी सी आई करना होगा। अगर आप एन पी सी आई कर लिए हैं और आपका एन पी सी आई तीन से चार महीना से ऊपर हो गया है, मतलब तेरह नंबर किस जो दिया गया था उससे पहले आप एन पी सी आई किए हैं फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है, तो payment stop by state on request का जो प्रॉब्लम आया हुआ इसका कारण U I D never enable for D B T का प्रॉब्लम भी हो सकता है। दूसरा कारण है farmer record has been reject का प्रॉब्लम और तीसरा कारण है आपका account details is under revalidation process. आपका account details is under revalidation process आपका लंबे समय से आ रहा है तो आपको क्या काम करना होगा, दूसरे बैंक में अकाउंट खुलवा लेना होगा। तो सबसे ज़्यादा एनपीसीआई एक्सेप्ट हो रहा है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में, उस बैंक में अकाउंट खुलवा लीजिए, उसमें एनपीसीआई लिंक करा लीजिए, उसमें जल्दी रिस्पॉन्स भी मिल जाता है। और दूसरा वाला मैं यहाँ पर देख पा R F T sign by state, जिनका भी आ रहा है, बहुत ऐसे किसान है उनका R F T sign by state का ऑप्शन आ गया है और उसको pm Kisan Yojana का पैसा अभी तक नहीं मिला है। और वैसे किसानों का कहना है कि मेरा R F T sign by state आ गया और pm Kisan Yojana का पैसा हमको कब तक मिलेगा, तो इनको क्या नाम चाहिए। R F T sign by state का मतलब होता है रिक्वेस्ट फंड ट्रांसफर। राज्य सरकार के तरफ से रिक्वेस्ट कर दिया गया है केंद्र सरकार के पास कि इसका पेमेंट भेज दिया जाए, इसका बेनिफिशियरी ओके, इसका बेनिफिशियरी स्टेटस में कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद थोड़ा सा समय लेगा, समय लेने के बाद pm Kisan Yojana का पैसा उनको रिलीज कर दिया जाएगा, उसका अकाउंट में आ जाएगा। अगर आपका बेनिफिशियरी स्टेटस में R F T sign by state आ चुका है तो आपको टेंशन नहीं लेना है, आपका pm Kisan Yojana का पैसा आ जाएगा। अगर आपका पैसा अभी नहीं आया, चौदह नंबर का किस्त जो रिलीज किया जाएगा उस टाइम आपका pm Kisan Yojana का पैसा आ जाएगा। अगर आपका R F T sign by state लंबे समय से दिखा रहा है और आपका pm Kisan Yojana का पैसा नहीं आ रहा तो आपको क्या काम करना होगा, आपको कृषि अधिकारी से एक बार संपर्क कर लेना होगा कि मेरा इस तरह का ऑप्शन आया हुआ है, अभी भी इसका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पा रहा है, लगभग चार महीना या छः महीना हो चुका है, अब pm Kisan Yojana का पैसा मेरा कब तक आएगा ये वहाँ से भी जान सकते हैं। अगर आपका दो से तीन महीना हुआ है तो आपको वेट करना होगा और आपको pm Kisan Yojana का चौदह नंबर का किस्त जो भेजा जाएगा उस टाइम आपको pm Kisan Yojana का पैसा मिल जाएगा। उसके बाद तीसरा नंबर पर यहाँ पर लिखा हुआ है F T A will be generated. F T A will be generate का मतलब होता है फंड ट्रांसफर ऑर्डर, मतलब फंड ट्रांसफर जो आपका पैसा ट्रांसफर करने के लिए डीबीटी के माध्यम से जो पैसा भेजा जाता है एनपीसीआई के माध्यम से, एनपीसीआई को आदेश दे दिया गया कि इनको pm Kisan Yojana का पैसा दे दिया जाए। तो जिनका भी एफटी will be generate का ऑप्शन आ चुका है और उसको pm Kisan Yojana का अभी तक नहीं मिला है तो उसको भी वेट करना होगा। अगर आपका pm Kisan Yojana में बेनिफिशियरी स्टेटस फिलहाल में अपडेट हो चुका है, तेरह नंबर किस्त के बाद अपडेट हुआ है, तो आपको वेट करना होगा चौदह नंबर का किस्त जब तक आपका नहीं आएगा तब तक आपको pm Kisan Yojana का पैसा नहीं दिया जाएगा। ये भी हो सकता है कि pm Kisan Yojana में बहुत किसानों को धीरे धीरे पैसा दिया जा रहा है, ऐसा नहीं है कि आपको चौदह नंबर का किस्त जो भेजा जाएगा उस टाइम आपको पैसा दिया जाए। ये भी हो सकता है दो चार आठ दिन में आपका पैसा आ जाए, लेकिन आपका pm Kisan Yojana का पैसा चौदह नंबर का किस्त के साथ हंड्रेड परसेंट आपको pm Kisan Yojana का पैसा मिल जाएगा। और उसके बाद चौथा नंबर पर आ जाते हैं और यहाँ पर पेमेंट प्रोसेस का ऑप्शन जो देख पा रहे हैं, सभी को पता होगा कि पेमेंट प्रोसेस का मतलब क्या होता है। पेमेंट प्रोसेस मतलब आपका pm Kisan Yojana का पैसा रिलीज कर दिया गया है, आपका पेमेंट प्रोसेस में है, आपका pm Kisan Yojana का पैसा कभी भी आ सकता है, आगे आ सकता है, कल भी आ सकता है, हो सकता है कि आपको दस दिन बाद भी आ सकता है और हो सकता है कि आपका चौदह नंबर का किस्त के साथ भी आ सकता है। जितने भी किसानों का बेनिफिशियरी स्टेटस में R F T sign by state का ऑप्शन आ चुका है और जितने भी किसानों का बेनिफिशियरी स्टेटस में F T will be generate का ऑप्शन आ चुका है और जितने भी किसानों का बेनिफिशियरी स्टेटस में पेमेंट प्रोसेस का ऑप्शन आ चुका है, ऐसे किसानों को टेंशन नहीं लेना है। ऐसे किसानों का पेमेंट रिलीज कर दिया जाएगा, इसको बेनिफिशियरी स्टेटस में कुछ और नहीं करना है। अगर आपका इस तरह का ऑप्शन दिखाते हुए लंबे समय हो चुका है तो आपको कृषि अधिकारी से एक बार संपर्क कर लेना होगा कि मेरा इस तरह का ऑप्शन काफ़ी समय हो गया है, काफ़ी समय से इस तरह का ऑप्शन दिखा रहा है, तो इसका प्रॉब्लम कैसे सॉल्व किया जाएगा, इसका प्रॉब्लम सॉल्व कराइए और मेरा रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करवाइए, तभी आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो पाएगा। जिनका बेनिफिशियरी स्टेटस में payment stop by state one request of district का ऑप्शन आ चुका है, उसको जल्द से जल्द अपना बेनिफिशियरी स्टेटस को सही करवा ले और चौदह नंबर का किस्त जो भेजा जाएगा उससे पहले आपको जल्द से जल्द अपना बेनिफिशियरी को सही करवाना होगा। अभी आपको pm Kisan Yojana का पैसा चौदह नंबर का किस्त के साथ आपको pm Kisan Yojana का जितना भी पैसा रुका हुआ है वो पैसा आपको मिल पाएगा। तो बेनिफिशियरी करंट स्टेटस चेक करने का लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। स्टेटस किस तरह से चेक किया जाएगा और करंट स्टेटस में आपका प्रॉब्लम क्या बता रहा है। तो वीडियो को अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।